अगर मैं आपसे कहूं कि मैं ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के अलावा चौथी मील कौन सी लेता हूंगा, तो you might say you might be having snacks, right? चाय पकौड़े तो बनता है दिवस, लेकिन जो मेरी चौथी मील है ना, वो है comments. Comments on Instagram, comments on Facebook, यहां तक कि जो ईमेल्स भी आती हैं वो भी मेरा एक मील है। कई बार ये मील अच्छी होती है, कई बार ये मील अच्छी नहीं होती है। और रोजाना मुझे करीब 10 से 12 मैसेजेस और 4 से 5 ईमेल्स ऐसे आते ही हैं जिसमें भर भर के गालियां लिखी होती है, भर भर के। और मुझे समझ नहीं आता है कि कोई मुझे गाली क्यों दे रहा है, उसका वक्त कितना कीमती है, लेकिन वो अपने पूरे दिन के time में से वो कुछ इंपॉर्टेंट time निकाल कर अपने दिल का सारा गुबार टाइप करता है और मुझे सेंड कर देता है। Beep beep beep. आपकी भाषा आपके बारे में बहुत कुछ बताती है। हम किस जगह से आते हैं, हम किस परिवार से आते हैं, हम किस एनवायरनमेंट में बड़े हुए हैं और आज हम कैसा कंटेंट कंज्यूम करते हैं, हमारे आसपास के दोस्त कौन से हैं, that decides कि हम वर्ड्स कौन से यूज करते हैं। The words that we choose speak a lot about us, है कि नहीं? जो हम शब्द अपने लिए या औरों के लिए यूज करते हैं वो बहुत कुछ दर्शाता है कि हम कहां से आते हैं। Some people would not mind abusing publicly. आपने सुना होगा ना, लोगों को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है अगर आप उनसे कहीं बाहर सड़क पर मिल जाएं या कहीं पर भी, उन्हें गाली देने में कोई हिचक नहीं होती। अब गाली भी दो टाइप से दी जाती है, one out of love and other out of hate. Now the question is कि who would abuse out of love? अगर कोई किसी से प्यार करता है, मोहब्बत करता है, तो उसे गाली क्यों देगा? सुना है ना आपने, लोग बड़े प्यार से अपनों को भी बहुत ही प्यार से गालियां देते हैं। In this case, the person's intent is not to insult you with that abusive language. However, unfortunately, that is the way of expressing. Again, it depends majorly on the environment. अगर घर पर आसपास के दोस्त गाली देकर ही बात करते हैं तो आप भी वही वर्ड्स पिक कर लेते हो। मजाक मजाक में आपकी जुबान गंदी हो जाती है, जहां आपको एहसास भी नहीं होता है कि आप किसी की बहन या आप किसी की माँ को बेइज्जत कर रहे हैं। तो अगर एक हैबिट है कि प्यार में भी, ये प्यार नहीं है यार, सोचो कि आप किन शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। And when we abuse out of hate, जब गुस्सा आता है ना, मतलब Then our intent, हमारी मंशा होती है to insult the other person, to bring him down. ये हमारी इंटेंशन होती है कि बस beep beep and beep. It happens when we are not able to manage our emotions. सोच के देखिएगा, जब कभी भी हम अपने इमोशंस को मैनेज नहीं कर पाते, हमें गुस्सा आता है और हम बोल जाते हैं। We are so angry that we just speak out whatever comes to our mind. Now let's discuss why people abuse. क्यों होता है ऐसा? लोग गाली क्यों देते हैं? लोग abuse क्यों करते हैं? चाहे फिजिकल abuse हो, चाहे इमोशनल abuse हो, क्यों करते हैं? The first reason is there is a chemical लोचा। याद है ना मुन्ना भाई MBBS? There is a chemical लोचा that some people have an anti-social personality disorder. इन्हें सोशियोपैथ या साइकोपैथ कहते हैं। सच पीपल, उन्हें बड़ा मजा आता है। They gain pleasure by seeing others in pain, कि हाँ उसको बुरा लगा, मुझे अच्छा लगा, उसको फील हुआ ना, बस अब मेरा दिन अच्छा जाएगा। सोच कर देखिए कि आप किसी को बुरा फील करा के खुद को अच्छा महसूस कर रहे हैं। Certainly there is a chemical locha. Pleasure that you gain by seeing other one in pain. Oh God, this is the definition of a psychopath. आप बताइए, do you know someone who is a psychopath? आपके आसपास जिंदगी में आप बहुत सारे लोगों से रूबरू होते होंगे, चाहे आपके दोस्त हो या आपके कलीग्स हो या कोई भी हो। Have you seen this happening with them कि उनको औरों को बेइज्जत करने में बड़ा मजा आता है? वो किसी को कुछ कहेंगे, कोई कमेंट पास करेंगे और बस क्या कर सकते हैं? What can you do? Sociopath have anti social personality disorder, is the most difficult to treat. If you are that someone or you know someone, then ask them to seek medical help. On the other hand, अगर आप किसी ऐसे शख्स से मुखातिब होते हैं, मिलते हैं, तो उनके लिए दुआ करिए, उनके ऊपर गुस्सा मत होइए। आपको एहसास भी नहीं हो रहा है कि वो किस पीड़ा से गुजर रहे हैं, आपको पता भी नहीं है कि they are suffering a lot more. उनको समझ भी नहीं आ रहा है कि वो क्या कह जा रहे हैं, क्या बोलते जा रहे हैं। आपको बस अपनी बाउंड्रीज को सेट रखना है ताकि वो आपके मेंटल पीस को अफेक्ट ना करें। एल्स उनके लिए दुआ करिए कि भगवान इनको सब बुद्धि दे, इनको शांति दे, let them get well soon. ठीक है। The second reason, हो सकता है कि वो भी कभी ना कभी abuse किए गए हों, या तो उन्हें गाली सुनने को मिली हो या फिर any physical abuse that they went through.
If a person goes through that kind of trauma in the childhood, तो या तो वो उनके अंदर बैठ जाता है और वो बिल्कुल शांत हो जाता है, या फिर उसमें इतना एग्रेशन आ जाता है कि वो लोगों को कुछ भी कहना शुरू कर देते हैं। Something like tit for tat, कि ऐसा मेरे साथ हुआ तो मैं भी इसके साथ करूंगा, मुझे ले बुली किया गया तो मैं भी बुली करूंगा, उसने मुझे गाली दी मैं भी गाली दूंगा, मुझे दबाया गया मैं भी दबाऊंगा। It is a subconscious attempt to, to manage themselves. They are, they are trying to recover from their own abuse. वो जिस abuse से गुजरे हैं अपने बचपन में, कहीं ना कहीं वो उसी को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कर सकते हैं? Instead of abusing back, make peace with your past. अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है, I can understand कि आप बहुत दुख, बहुत पीड़ा से गए होंगे। Even I have been through my share of traumas. अगर मैं इसको रेसिप्रोकेट करूंगा तो कुछ हासिल नहीं होगा, कुछ हासिल नहीं होगा, except for who you are now, and don't create traumas for someone else. वरना ये तो एक चेन रिएक्शन बन जाएगा ना, आपके साथ हुआ, आपने किसी और के साथ किया, उसने किसी और के साथ किया, and the loop goes on and on and on and on and on. कहाँ एंड होगा? ये एंड हो सकता है आपके साथ अगर आप उसको समझें कि जो हुआ, it has made me who I am today and I am proud of that. That's it. Make peace with it. Aggressive होने से आपको दिक्कत होगी। Yes. The third reason is consuming of explicit content. आजकल we have access to all kinds of content. आजकल के सॉन्ग्स हों या मूवीज हों या वेब सीरीज हों, इतना, इतना नॉर्मल बना दिया है किसी को ऑब्जेक्टिफाई करना, किसी को गाली देना। आपने आजकल रैप सॉन्ग सुने होंगे, गालियां सुनी होंगी। इतना नॉर्मल हो गया है कि किसी फीमेल को अगर आप ऑब्जेक्टिफाई कर दें, चाहे वो चिकनी चमेली हो या मुन्नी बदनाम हो, इट इज क्वाइट नॉर्मल। और फिर हम कहते हैं कि we should respect the opposite sex. आप सोच के देखिए ना, it has become the new normal कि क्या दिक्कत है गाली देने में, सभी तो कर रहे हैं, इसमें मैंने क्या गलत किया? आजकल चलता है यार, ब्रो दिस इज कूल, ऐसे ना, this is cool bro. If we just pass a remark against a female और फॉर दैट फीमेल, कुछ भी बोल दो, अरे मैंने गाने में सुना था यार, ऐसे बोल दे बहुत कूल लगता है, हो सकता है हाँ कर दे।
क्या कर सकते हैं? Change the content that you consume, और even if you consume it then apply filters. अपने आगे filters apply करो before absorbing all the words and the gestures. वरना आपको एहसास ही नहीं होगा कि कब जो आप चीजें कंज्यूम कर रहे हो वो आपका पार्ट बन जाएंगे। Yes. The fourth reason is anger and control issues. Some people want to control and take charge. Dominate करना चाहते हैं तो किसी को बुली करके, किसी का मजाक बना के, किसी को नीचा दिखाकर खुद को कंट्रोल में, पावर में महसूस करते हैं। Again, it could be linked to a childhood experience. सोच के देखिए, अगर ऐसा आपके साथ हुआ है, अगर आप आज किसी को abuse करते हैं और मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, देन समझिए कि आप जिस दौर से गुजरे उसका असर आप पे तो पड़ रहा है, औरों पे ना पड़े। क्या कर सकते हो? कुछ नहीं, जस्ट प्रे फॉर देम कि भगवान उनको सद्बुद्धि दे। और मैंने ऐसे सद्बुद्धि दे, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनका मजाक बना रहे हैं, उनके लिए हम कह रहे हैं कि यार ये कैसा बंदा है। जस्ट that understand वो किस दौर से गुजर रहे हैं। The fifth reason is that they kind of insecure when they see someone better than them doing well in their career, doing well in their life, growing in their life. They start feeling insecure. They are afraid of themselves कि मैं तो पीछे रह गया, वो मुझसे आगे निकल गया, पहले भी ऐसे हुआ था मेरे साथ। जो आगे निकल जाता है, जिसको पावर मिलती है, उसको लोग पूछते हैं, मुझे कोई पूछ नहीं रहा है, तो I, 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 I feel insecure. खुद को एक्सेप्ट नहीं कर पाते और दूसरों को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। एंगर, फ्रस्ट्रेशन, abuse शो करके they make a temporary peace. होता है ना कि गुस्से में लोग टेबल तोड़ देते हैं या कुछ भी तोड़ देंगे। जरा सोचिए, ऐसे शख्स की जो मनोदशा है, उसकी जो मानसिक स्थिति है, कैसी होगी? क्या करें? खुद को पूरी तरह से अपनाइए। Feel grateful for this life. इस जिंदगी के लिए शुक्रिया अदा कीजिए। Value what you have than comparing with others and getting jealous. Take a moment and look around you कि आपकी जिंदगी कितनी हसीन है, आपको कितना कुछ मिला है इस जिंदगी में। Your family, if you are healthy, बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं जिसके लिए हमें शुक्रिया अदा, अदा करना चाहिए। And that will make you at peace. आप बार-बार अपने आप को कम नहीं महसूस करोगे as compared to someone else.
हर बार कंपैरिजन पैसे के बेस पे नहीं होता है, हर बार कंपैरिजन स्किल के बेस पे नहीं होता है, हर बार कंपैरिजन मैं आज कहाँ हूँ वो आज कहाँ पर है उसके बेसिस पे नहीं होता है। डिपेंड्स कि उसके हालात कैसे थे, उसका बैकग्राउंड कैसा था, कब शुरुआत आपने करी, कब शुरुआत उसने करी। So feel grateful for what you have. The sixth reason, they have lost hope. Sometimes even after trying, we're not able to get what we were aspiring for. In this case, एक ऑप्शन है कि आप निराश होकर, हताश होकर हार मान जाओ और आसपास के लोगों पर, देश पर, सरकार पर, दुनिया पर, जो भी मिले उसको ब्लेम कर दो कि अगर आज मैं जिस हालात में हूं इसका जिम्मेदार वो है, ये उसकी वजह से हुआ। क्या करें? क्या ब्लेम करने से रियलिटी चेंज हो जाएगी? या फिर हम कंस्ट्रक्टिवली सोचें कि क्या कर सकते हैं आगे, व्हाट नेक्स्ट। अगर हमारा फोकस रहेगा कि ठीक है यार ये हो गया, maybe I trusted the wrong person in a relationship, I was cheated, हो सकता है, बट then what next, आगे मेरे लिए क्या है, what I can do next. जो भी हालात से मैं गुजर रहा हूं, ठीक है टफ फेज है मानता हूं, लेकिन हो जाएगा, निकल जाऊंगा। And the seventh reason why we abuse is that we don't have empathy. जो लोग अब्यूज करते हैं, चाहे फिजिकल हो, इमोशनल हो या गाली देते हैं, they don't realise कि दूसरे को कैसा फील हो रहा होगा। उनके खुद के इमोशंस और पास्ट एक्सपीरियंस से जंग इतनी गहरी होती है कि they are no more considerate of others. वो चाह कर भी एम्पैथी एक्सप्रेस नहीं कर पाते क्योंकि उनकी खुद से जंग इतनी गहरी होती है कि वो खुद से लड़ते रहते हैं और लगता है कि अरे दूसरा बंदा समझ जाएगा, मैं उसे क्यों समझूं, क्या करें, क्या करें। कभी दूसरे की नजर से भी दुनिया को देखकर देखो, शायद कुछ नया दिख जाए, शायद तुम खुद से मिल पाओ। The next time when you are about to abuse, remember, it shows a lot about your background. It shows a lot about the family you come from. It shows how you look at the world. It shows how much you really care about your mother and your sister. And it shows a reflection of who you are from the inside.
Words have the power to make or break a relationship. Words have the power to bring the world together or to lead a war amongst nations. Take time to heal yourself, forgive yourself, forgive others, accept yourself in spite of your flaws, and still be awesome. If you have been going through all this, I just want to like tell you that I understand you. I would pray for you and would love to see you live a happy life. Let others live a happy life too. It's time for you to choose love over hate. Till then, stay awesome, stay productive.